बहुत ही ज़्यादा अच्छे और टेस्टी से muli ke parathe आप देख रहे हैं, ये बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ आपको कि ये कितना ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है, बिल्कुल पनीर की तरह। ये आप देख सकते हो कि ये कितना ही अच्छा बना है और इसमें बहुत कुछ डाला है हमने। तो चलिए क्यों ना आज हम इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर देते हैं कि हमने ये मूली का पराठा किस तरीके से तैयार किया है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको हमारे channel Vinayak cooking and craft को सब्सक्राइब कर देना है और साथ ही साथ बेल के आइकन को भी प्रेस कर देना है ताकि हमारे वीडियोस के लाभ आप उठाते रहो और आपको नोटिफिकेशन भी मिलते रहें। तो आप देख सकते हैं हमने काफ़ी ज़्यादा टेस्टी सा और डिलीशियस मूली का पराठा तैयार किया है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए बनाने चलते हैं हम मूली का पराठा। स्वादिष्ट मूली का पराठा बनाने के लिए हमने जो भी सामान लिया है एक बार आपको दिखा देते हैं। हमने यहाँ पे लिया है गेहूं का आटा एक कटोरी और एक बड़े चम्मच हमने ले लिया है देसी घी पराठा बनाने के लिए। आप इसके जगह cooking oil का भी यूज़ कर सकते हो। पानी आटा गूंथने के लिए एक छोटे चम्मच नमक और एक पिंच के लगभग हमने ले लिया है अजवाइन। इसे हम आटे में डाल के आटा गूँथेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ठंड का मौसम चल रहा है तो ठंड में अजवाइन अच्छी भी होती है हमारे खाने के लिए। और इसके अलावा हमने यहाँ पे एक मूली को अच्छी तरीके से घिस लिया है, कद्दूकस कर लिया है और इसके अंदर जो पानी होता है उसे हमने हाथों की सहायता से बहुत ही अच्छे तरीके से निचोड़ लिया है। आप देख सकते हैं ये काफ़ी ड्राई है, अगर आप इसका पानी नहीं निकालोगे तो पराठा बनाने में आपको दिक्कत आएगी। और थोड़ी सी हमने ली है धनिया पत्ती, एक हरी मिर्च हमने यहाँ पे ले ली है और थोड़ा सा हमने अदरक लिया है, इसे अच्छी तरीके से घिस लिया है। और एक चौथाई टेबल स्पून हमने यहाँ पे ले लिया है garam masala, एक चौथाई टेबल स्पून हमने यहाँ पे लिया है amchur powder. आप amchur powder की जगह पे आ, मसाले यानी कि जो जैसे हरी मिर्च या फिर भरवा वाले अचार होते हैं लाल मिर्च के, उनके अंदर के जो मसाले होते हैं उन्हें भी आप ले सकते हो। नींबू सॉरी ये muli ke parathe में खटाई डालना बहुत ही अच्छा होता है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसके जगह पे आप amchur powder या घर की खटाई बारीक पीसी हुई या अचार का जो खटाई होता है उसे यूज़ कर सकते हो। लाल वाले भरवा मिर्च के जो अचार होते हैं उनके अंदर जो मसाला होता है उसे भी आप यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले हमें करना क्या है, आटा गूँथ के तैयार करना है। तो इसमें से हम थोड़ा सा आटा निकाल लेंगे अलग, तवे के ऊपर हमने निकाल लिया है। पराठा बनाने में इसकी हेल्प चाहिए ना हमें आटे की, तो थोड़ा सा हमने आटा निकाल लिया है साइड में। और बचे हुए आटे में हम डाल देंगे अजवाइन और आटे में हम नमक भी डालेंगे थोड़ा सा।
मैं आपको दिखा देती हूँ कि हम यहाँ पे कितना नमक डाल रहे हैं। हमने यहाँ पे एक छोटे चम्मच ही नमक लिया है और इसमें से मैं एक चौथाई चम्मच जो है नमक आटे में ऐड करूँगी और फिर एक हम बिल्कुल सॉफ्ट सा, काफ़ी नरम सा आटा गूँथ के तैयार कर लेंगे नॉर्मल पानी से। तो चलिए सबसे पहले आटा गूँथते हैं और इस तरीके से हमने काफ़ी सॉफ्ट आटा तैयार कर लिया है। और अब चलिए हम भरावन तैयार करते हैं। तो इसके लिए हमने मूली को ऑलरेडी घिस लिया है और ये जो धनिया पत्ती है इसे हम बारीक कट कर लेंगे और इसी के साथ हम हरी मिर्च को भी बारीक बारीक कट करके इन्हें मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे सामान को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। आप चाहें तो इसमें धनिया पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मसाला ऐड किया है, garam masala टेस्ट लाने के लिए, और उसमें भी धनिया थी हमारे गरम मसाले में भी पाउडर में। और इसके अलावा हमने हरी धनिया तो डाल ही दिया है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप चाहो तो आप अलग से धनिया पाउडर भी ऐड कर सकते हो, हाफ टेबल स्पून। और अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक, एक चौथाई चम्मच हमने यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप जब भी muli ka paratha बनाओ, मूली क्या गोभी का भी पराठा अगर आप भरावन वाला बना रहे हो तो आपको नमक सबसे लास्ट में ऐड करना होता है जब आपको पराठा सेकना है। आप चाहो तो इस तरीके से सारे मिक्सचर मिला के आप रख सकते हो इस muli ke parathe बनाने के लिए मूली को, बस आप इसमें नमक नहीं ऐड करो। नमक आपको कब ऐड करना है? जब आपको पराठे बनाने हैं। तो चलिए अब हम गैस पे अपना जो तवा है इसे रखते हैं और गर्म होने देते हैं। तो सबसे पहले हमें आटे की लोई बना लेनी होगी। अगर आप ज़्यादा बड़े साइज़ का पराठा पसंद करते हो तो बड़ी, या अगर आपको छोटी-छोटी बनानी है तो आप छोटा भी बना सकते हो। लोई उसी हिसाब से आपको आटे को लेना है। तो हम इस आटे को चार भाग कर रहे हैं, बराबर बराबर भाग में। इस तरीके से हमने इसे चार भाग में कर दिया है। और अब हम इनकी लोइयां तैयार करेंगे, या अगर आप साइज़ को थोड़ा बढ़ा के रखना चाहते हो तो तीन बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे तीन लोई बना ली हूँ, बिल्कुल बराबर बराबर हिस्से में करके आटे को। और अब हमें इस तरीके से करना है और इसके अंदर भरावन को भर देना है। इस तरीके से हम इसे हाथ में लेंगे और आप चम्मच या फिर हाथों से ही ये जो आपका मूली है इसे अच्छे तरीके से भर दीजिए। हल्का हल्का हाथ में आप आटा भी लगा सकते हो। और अब हमें इसे बंद करना होगा। तो इस तरीके से हम इसे करते जाएंगे, गोल गोल घुमाते जाएंगे और ये अपने आप कवर होता जाएगा। बिल्कुल अच्छे से हमें इसे पैक कर देना होगा इस तरीके से।
और अब आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से ये पैक हो चुका है। और अब हमें इसे रोटी की तरह बेल लेना होगा। तो चलिए बना लेते हैं इसे बिल्कुल रोटी की तरह। तो आप देख सकते हैं हम बेलन की सहायता से इसे बड़ा कर लेंगे। हल्का हल्का हम आटा लगा देंगे। इस तरीके से हमने इसे रोटी की तरह बना लिया है और तवा हमारा गर्म हो चुका है। तो अब हम इस पे डाल देंगे इस पराठे को और बिल्कुल इसी तरीके से बाकी के पराठे भी हमें तैयार करने होंगे। तो चलिए हम एक बार चेक कर लेते हैं पराठे को अपने। आप देख सकते हैं फ्लेम को हमने मीडियम करके रखा है और ये काफ़ी अच्छे तरीके से सिक चुका है। और अब हम इसके ऊपर लगा देंगे घी। आप घी के जगह पे बटर भी यूज़ कर सकते हो या कोई भी cooking oil जो आप खाने में यूज़ करते हो, इस तरीके से ऐड कर सकते हो। तो हमें घी को चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला लेना होगा। मैं यहाँ पे बहुत कम घी लगा रही हूँ, बिल्कुल इस तरीके से। और अब हम इन्हें दूसरी साइड भी घी लगा देंगे। आप देख सकते हैं हमें पराठे को दोनों तरफ से अच्छे तरीके से सेंक लेना है, बिल्कुल इसी तरीके से। हमारा ये पराठा दोनों तरफ से अच्छे तरीके से सिक गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और इसके जगह पे दूसरा पराठा भी अपना इसी तरीके से सेक लेंगे। हमने यहाँ पे गेहूं के आटे का यूज़ किया है नॉर्मल, हमने मैदा का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। और आप देख सकते हैं हमारे पराठे काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट और अच्छे अच्छे बन रहे हैं। आप देख सकते हैं हमारा दूसरा पराठा भी काफ़ी अच्छा बनके तैयार हुआ है और ये बहुत ही अच्छे तरीके से फूल भी जा रहे हैं हमारे सारे पराठे। आप देख सकते हैं ये हमारा तीसरा पराठा भी काफ़ी अच्छे तरीके से फूलना शुरू हो चुका है और ये पराठा भी बिल्कुल दोनों तरफ से अच्छे तरीके से सिक चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे, गैस को हम बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की रेसिपी muli ke parathe की। आप देख सकते हैं बारीकी के साथ कि हमारे muli ke parathe कितने अच्छे बने हैं। ये खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होंगे फ्रेंड्स, आप इन्हें बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ कि हमारा ये वीडियो देखने के बाद आप मूली का पराठा ज़रूर बना के ट्राई करेंगे और बिल्कुल इसी टेस्ट में आप इसे खाएंगे। आपके बच्चे भी इसे बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे दोस्तों। तो अगर आज की हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बताइएगा कि कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो। और अगर आपने अब तक हमारे channel Vinayak cooking and craft को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो देखते रहिए Vinayak cooking and craft को और अच्छे अच्छे वीडियोस का लाभ उठाते रहिए।